आ गया आ गया आ गया। जी हाँ दोस्तों, Poland जाने का मौका आ गया। Poland जो कि यूरोप की एक बहुत ही खूबसूरत कंट्री है दोस्तों, जहां के लोग बहुत खूबसूरत है, वेदर बहुत खूबसूरत है, जहां पर आपको अलग अलग टाइप के बेनिफिट्स मिल सकते हैं। वो कंट्री जो है दोस्तों इस वक्त फॉरेन वर्कर्स को हायर कर रही है और अलग अलग जॉब्स के लिए हायर कर रही है दोस्तों। और आज की इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूं दोस्तों कि आप कौन सी जॉब के लिए अप्लाई करके Poland का वर्क वीजा ले सकते हैं बहुत आसानी से। जी हाँ दोस्तों, अगर आप Poland की Most in Demand Jobs के बारे में जानना चाहते हैं, ऐसी जॉब्स के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों जिसके लिए आपको डेढ़ से तीन लाख चार लाख रुपए तक की सैलरी मिल सकती है दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं PUBLIC ENGINE. सबसे पहले मैं कुछ चीजें क्लियर करना चाहूंगा दोस्तों कि हम कोई एजेंट नहीं है, ना ही हम वीजा देते हैं दोस्तों। हम किसी भी तरीके से कोई एजेंसी वाला काम नहीं करते हैं, तो प्लीज हमें एजेंसी के तौर पे ट्रीट करना बंद कर दीजिए और हमें एजेंसी के काम के लिए मैसेजेस करना बंद कर दीजिए दोस्तों। हम सिर्फ और सिर्फ अपने चैनल के जरिए इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, आपको जो जॉब्स की जानकारी देते हैं, वीजा की जानकारी देते हैं, उसके अलावा हम आपकी और कोई मदद नहीं कर सकते दोस्तों। अगर सीवी कवर लेटर आपको बनवाना है किसी कंट्री का तो वो हम आपको बना करके दे सकते हैं ताकि आप जॉब अप्लाई करें और आपको जल्द से जल्द रिस्पॉन्स मिल सके दोस्तों। जी हाँ, वापस आ जाते हैं मुद्दे पे। मुद्दा ये है दोस्तों कि Poland में जो है इस वक्त बहुत सारी अलग अलग जॉब्स के लिए फॉरेन वर्कर्स की हायरिंग चल रही है और आप भी उन हायरिंग्स का हिस्सा हो सकते हैं दोस्तों, और आपको भी मिल सकता है मौका Poland का Work Permit और वर्क वीजा पाने का। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि आपको जो है बाकी European कंट्रीज जैसी सैलरी तो आपको हाई नहीं मिलेगी, लेकिन यहाँ पर आप अच्छी सैलरी कमा सकते हैं। यहाँ पर कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है बहुत कम है बाकी European कंट्रीज से, यानी कि अगर आप डेढ़ लाख रुपए कमा रहे हैं तो उसमें से भी आप बहुत अच्छे पैसे कमा करके घर भेज सकते हैं बचा करके। जी हाँ दोस्तों, और सैलरी भी डिपेंड करती है कि आप किस टाइप का काम कर रहे हैं, कितने एक्सपीरियंस के साथ आप उस काम में जुड़ रहे हैं। ठीक है, अगर आप एज अ फ्रेशर जुड़ रहे हैं किसी काम में तो भैया फ्रेशर के तौर पे आपकी सैलरी ऑब्वियसली कम होगी, लेकिन अगर आप पाँच से साल, सात साल का, दस साल का एक्सपीरियंस दे रहे हैं किसी जॉब में तो ऑब्वियसली आपकी जो है सैलरी ज़्यादा होने वाली है दोस्तों। और वो डिपेंड भी करता है कि कौन सी जॉब में ज़्यादा डिमांड है, कौन सी जॉब में जो है आपको ज़्यादा पैसे मिल सकते हैं, उन सारी चीज़ों पर भी डिपेंड करता है दोस्तों। तो इस चीज़ को आप हमेशा क्लियर रखिए कि कोई छोटी से छोटी नौकरी भी करेंगे ना तो आप डेढ़ लाख से दो लाख रुपए कमा सकते हैं आराम से ओवर टाइम वगैरह करके, अगर आप मेहनती है तो। ठीक है, कंस्ट्रक्शन फील्ड में जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों, टेक फील्ड में जॉब्स अवेलेबल है, फिर हेल्थ केयर फील्ड में जॉब्स अवेलेबल है, ड्राइविंग वगैरह की जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों। ट्रक ड्राइवर्स की जॉब बहुत ज्यादा इन डिमांड है। अगर आप ट्रक ड्राइवर इंडिया में ट्रक ड्राइविंग करते हैं या फिर आप चाहते हैं कि भैया इंडिया से बाहर निकल के ट्रक ड्राइविंग करें, ओमान कतर वगैरह इधर उधर का एक्सपीरियंस लेकर के आ चुके हैं दोस्तों, तो मैं आपको एक बार ये सजेस्ट करूंगा कि आप कनाडा छोड़िए, कनाडा भी जा सकते हैं वैसे ट्रक ड्राइवर की जॉब के लिए, एक बार Poland ट्राई करिए दोस्तों, Poland के जरिए जाइए। मैं आपको हमेशा बताऊंगा कि शुरुआत छोटे से करनी चाहिए, ऐसे आप स्टेप बाय स्टेप जाएंगे ना, अगर आपको Poland का वीजा मिल जाता है तो आप आसानी से उसके बाद कनाडा भी जा सकते हैं दोस्तों, बाकी की बड़ी European कंट्रीज में भी जा सकते हैं। ठीक है, तो भैया मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि Poland का एक बार ट्रक ड्राइवर की जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू करो। बहुत सारे वेबसाइट्स अवेलेबल है, प्राका, प्राकुज, लिंक्डइन, इंडीड, इन सारे वेबसाइट्स में जाना है आपको, अपना सीवी कवर लेटर बना करके जो है अपलोड कर देना है।
सीवी कवर लेटर आप मुफ्त में बना सकते हैं दोस्तों यूरोपियन यूनियन की वेबसाइट पे जाकर के, जिसको यूरोपा डॉट ई यू की वेबसाइट भी कहते हैं दोस्तों। इस वेबसाइट पे जाइए, अपना सीवी कवर लेटर बनाइए। अगर आपको नहीं बनाने आ रहा है दोस्तों तो आप हमारे चैनल पर अवेलेबल वीडियोस देख सकते हैं। हमारी वीडियोस देख करके सीख लीजिए कैसे बनाना है, क्या करना है, क्या चीज़ें डालनी है, और उसके बाद जो है दोस्तों अपलोड कर दीजिए अपना सीवी कवर लेटर। और अगर आप खुद से नहीं बना पा रहे हैं तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कभी भी। और आज मकर संक्रांति के दिन हमारा एक ऑफर भी चल रहा है दोस्तों, अगर आप वो ऑफर जानना चाहते हैं तो आप जल्दी से जल्दी हमें मैसेज कीजिए। और वो ऑफर सिर्फ और सिर्फ मकर संक्रांति के लिए ही है, 15 जनवरी 2024 के लिए ही है। इसके बाद अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज इस ऑफर को लेकर के हमें मैसेज मत कीजिएगा, ठीक है। अभी मैं आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा दोस्तों। अब मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं उन जॉब्स के बारे में जिन जॉब्स में जो है बहुत ज्यादा फॉरेन वर्कर्स की डिमांड है दोस्तों इस वक्त, ठीक है। और किस तरीके से आपको जो है अप्लाई करना है उन जॉब्स के लिए, ठीक है, प्रोसेस वगैरह क्या होता है वो सारी चीजें बता देता हूँ। इस वक्त आप देख सकते हैं मैं आपको जो एक वेबसाइट पे लेकर आ चुका हूँ दोस्तों। यहाँ पर आर्टिकल लिखा हुआ है साफ साफ, high demand jobs in Poland 2024 career opportunities, ठीक है। तो यहाँ पर करियर अपॉर्चुनिटीज अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप देखिए, पहले तो कुछ बेनिफिट्स के बारे में बताया जा रहा है कि अगर आप Poland जाते हैं और आ, काम करते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं। इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी हैं, ठीक है। When positions are in high demand there is frequently a scarcity of skilled labour in particular domains, तो इसके लिए आपको जो है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी हमेशा मिलती रहेगी। कंपेरेटिव वेजेस, वेज भी अच्छी मिलेगी दोस्तों, आपको सैलरी अच्छी मिलेगी, ठीक है। करियर एडवांसमेंट आप कर सकते हैं, अगर आप सही तरीके से काम करते रहे और आपकी जॉब जो है इन डिमांड रही तो भैया आपको जो है ऊपर के मतलब पदों पर भी नौकरी मिल सकती है दोस्तों। लाइफ और वर्क बैलेंस भी ठीक है, ज़्यादा आपको जो है एकदम ऐसा नहीं है हेक्टिक शेड्यूल रहेगा आपका, आप आराम से अच्छे काम कर सकते हो, ठीक है, अच्छे काम करके पैसा भी कमा सकते हो दोस्तों और एक क्वालिटी लाइफ जी सकते हो, ठीक है। उसके बाद कल्चरल एक्सप्लोरेशन, कल्चरल कल्चर भी एक्सप्लोर कर सकते हो आप Poland का, एक नया कल्चर आपको देखने के लिए मिलेगा, पोलिश लोग कैसे रहते हैं, पोलिश लोग कैसे जीते हैं, तो वो भी अलग फायदा है। देखो ऑब्वियसली अगर आप किसी नई कंट्री में जाते हो, तो नए देश में जाते हो, तो नए देश का कल्चर सीखने के लिए मिलता है। बाहर से इंडिया में आ रहे हैं लोग और इंडिया में आके व्लॉग बना रहे हैं आजकल, क्यों बना रहे हैं? क्योंकि वो इंडिया के कल्चर को सीख रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले दुआ लिपा आई थी और दुआ लिपा जो है राजस्थान में अपना जो है पूरा मतलब वेकेशन बिता के गई, किसी ने उसको पहचाना ही नहीं। क्यों आई थी इंडिया? वो इंडिया का कल्चर एक्सप्लोर करने आई थी, भगवा रंग पहन के घूम रही थी, समझ रहे हो? तो कल्चर भी एक्सप्लोर करने का आपको मौका मिलेगा अगर अपनी कंट्री में जाते हो। लैंग्वेज रिलेटेड प्रोस्पेक्ट्स, वैसे तो अंग्रेजी ही चलती है वहां पर, लेकिन अगर आप वहां पर काम करना चालू करते हो तो ऑब्वियसली कहीं रहने के बाद आप थोड़ी थोड़ी जो है वहां की भाषा सीखने लगते हो दोस्तों। और वहां पर अगर आप रह करके काम करते हो एक साल दो साल, तो आपको जो है पोलिश लैंग्वेज में भी थोड़ी सी मतलब पोलिश लैंग्वेज में भी पॉलिश लग जाएगी, मतलब आप अच्छे से सीख जाओगे, ठीक है। थोड़ा थोड़ा तो कुछ ना कुछ तो सीख ही जाओगे दोस्तों, बेसिक लैंग्वेज तो आ ही जाती है ऑब्वियसली, कहीं आप रहोगे तो वो आ जाती है। वही सारी चीज़ें हैं यहाँ पर, ये कुछ आपको जो है बताई जा रही है यहाँ पर बेनिफिट्स वगैरह के बारे में, यू कंपैटिबिलिटी वगैरह वगैरह, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज इन इमिग्रेशन वगैरह वगैरह, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाते हैं वापस, डिमांड स्किल्स क्या क्या है, कौन कौन सी जॉब्स जो है इन डिमांड चल रही है दोस्तों। इन डिमांड स्किल्स आप देख सकते हैं, tech and health care take centre stage. Tech और हेल्थ केयर में जो है सबसे ज्यादा जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों। यहाँ पर आपको जो है बहुत सारी जॉब्स मिलेंगी जिनमें आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। टेक एंड आईटी बूम यहाँ पर आप देख सकते हैं, if you are a tech enthusiast seeking to invest in Poland's flourishing IT industry, this is an immense opportunity for you. The demand for your expertise is in back end, front end, full stack और मोबाइल डेवलपमेंट। ये चार कुछ ऑप्शंस बता दिए आपको, back end, front end, full stack और mobile development is exceedingly high, ठीक है। Golang, JavaScript, JavaScript frameworks, PHP और सर्विस नाउ, ये सब में भी अगर आप काम कर सकते हैं, अगर इन सारी चीज़ों में भी एक्सपर्ट है तो आपकी जो है एक्सपर्टीज इन डिमांड है, ठीक है। उसके बाद data science, AI, cyber security, cloud computing, ये सारी चीज़ों में भी अगर आपने काम किया या एक्सपीरियंसेस वगैरह, क्वालिफिकेशंस वगैरह ले रखा है दोस्तों, तो आपके लिए नौकरियां अवेलेबल है, ठीक है। हेल्थ केयर में आप बहुत आसानी से जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Cardiology, oncology, physicians, midwives, nurses, psychiatry, ये सारी की सारी जॉब्स जो है इन डिमांड है दोस्तों। ये सारे के सारे स्किल्स जो है इन डिमांड है, ठीक है। आप बहुत इजीली जो है इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपने लिए लाखों रुपए की सैलरी सिक्योर कर सकते हैं दोस्तों और जॉब सिक्योर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन, लॉजिस्टिक्स और ग्रीन इकोनॉमी, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन, लॉजिस्टिक्स में जो है आपको बहुत सारी जॉब्स देखने को मिलेंगी। ट्रांसपोर्टेशन में भी आपको जॉब देखने के लिए मिलेंगी दोस्तों। यहाँ पर आपको इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर्स, ट्रांसपोर्ट ड्राइवर्स और रिन्यूएबल एनर्जी में जो है बहुत सारे जॉब्स देखने को मिल जाएंगे अलग अलग टाइप के, जिन जॉब्स के लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो है कुछ बताया जा रहा है वहाँ के जॉब मार्केट के बारे में और वीज़ा प्रोसेस के बारे में। सबसे पहले तो ऑब्वियसली जो फर्स्ट प्रोसेस होता है दोस्तों वो यही होता है कि सीवी कवर लेटर बना करके जो आपको जॉब हंट करना होगा Poland में। ये हम नहीं बोल रहे, यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं, tailor your resume to the requirements of Poland, scour regional job forums and submit application to organisation actively seeking international talent, ठीक है। जॉब के हिसाब से जो है सीवी कवर लेटर बनाइए। उसके बाद जो है जॉब फोरम्स, जॉब पोर्टल्स पे जाइए, जो मैंने आपको अभी कुछ नाम बताए थे दोस्तों, वहां जाकर के ऐसी कंपनीज के अंडर जॉब अप्लाई कीजिए जो कि इंटरनेशनल टैलेंट को हायर कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप पोलिश वर्क वीजा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों, तो आपको जो है जॉब सिक्योर करनी पड़ेगी। जॉब सिक्योर कर लेते हैं तो आपका जो है वो एम्प्लॉयर Work Permit वगैरह के लिए जो है आपकी मदद करता है दोस्तों। Work Permit वगैरह सिक्योर करके आपको भेजता है। उसके बाद आपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो है आप गैदर करके वर्क वीजा के लिए अप्लाई करते हो अपनी कंट्री में। तो ये पूरा प्रोसेस होता है, यही होता है दोस्तों, ठीक है। ये चीज़ जो है आपको हमेशा याद रखनी है। और यहाँ पर एक टिप फॉर सक्सेस बताया जा रहा है कि अगर आपको वहाँ के लैंग्वेज की थोड़ी सी नॉलेज होगी तो ऑब्वियसली आपका जो है मतलब चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं दोस्तों। तो आई डोंट थिंक कि यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है पोलिश सीखते हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग आपको फ्रेंच बोलने वाले मिल जाएंगे क्योंकि उन्होंने जो है एडिशनल लैंग्वेज में फ्रेंच सीख रखी है, चाइनीज सीख रखी है, लेकिन यूरोपियन लैंग्वेजेस नहीं सीखते हैं लोग क्योंकि उनको लगता है कि यूरोपियन लैंग्वेज जो है सिर्फ वही उसी कंट्रीज तक सीमित रहेंगी। अगर आप फ्रेंच सीखेंगे तो ऑब्वियसली फ्रेंच जो है बहुत सारी कंट्रीज में बोली जाती है दोस्तों, लेकिन अगर आप पोलिश सीखते हैं तो पोलिश जनता की मतलब कमी के कारण वो जो है सीमित है, ठीक है। अगर आप चाइनीज सीख लेते हैं तो आप सोचिए चाइनीज लोगों की जन, मतलब पॉपुलेशन कितनी ज्यादा है, तो वो आपको जो है हर जगह काम आएगी दोस्तों।
ठीक है। तो इसीलिए जो है लोग ऐसे यूरोपियन लैंग्वेजेस सीखते नहीं है, लग्जमबर्गिश, फिनिश, ये सारी सीखते नहीं है। लेकिन अगर आप सीख लेते हैं दोस्तों तो बहुत आसानी से आपको जो है यूरोप में जॉब्स मिल सकती हैं। ये चीज़ जो है एक टिप फॉर सक्सेस है, ठीक है। खैर मेरा तो काम था दोस्तों आपको इन डिमांड जॉब्स के बारे में बताना। इन डिमांड जॉब्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है। इन जॉब्स के लिए आप ईजिली जो है अप्लाई कर सकते हैं और इन जॉब्स के अकॉर्डिंगली ही आप सैलरी उठा सकते हैं दोस्तों। सपोज कोई अनस्किल्ड जॉब है, सेमी स्किल्ड जॉब है, तो उसके लिए आप डेढ़ से दो लाख, ढाई लाख रुपए तक कमा सकते हैं दोस्तों, डिपेंडिंग अपॉन योर एक्सपीरियंस और आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप हेल्थ केयर सेक्टर में अप्लाई कर रहे हैं, किसी डॉक्टर के पद पे अप्लाई कर रहे हैं, तो आप आराम से तीन, साढ़े तीन लाख, चार लाख रुपए भी कमा सकते हैं। तो डिपेंड करता है कि आप कौन सी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, डिपेंड करता है कि आप कितने एक्सपीरियंस के साथ उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं। ये सारी की सारी चीजों पर डिपेंड करता है कि आप कितना कमाने वाले हैं दोस्तों। तो आई होप आप समझ चुके होंगे क्या है प्रोसेस, क्या किस तरीके से जो है आपको मतलब अप्लाई करना है दोस्तों जॉब्स के लिए। सबसे पहले सीवी कवर लेटर बनाना है, वो आपको मैं फिर से बोलूंगा कि आप हमारी वीडियोस देख करके सीख सकते हैं। अदरवाइज आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे। और आज के लिए तो ऑफर भी चल रहा है दोस्तों। तो मैं बस इतना ही सजेस्ट करूंगा आपको कि वेट करना छोड़िए, जल्दी से जल्दी जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू कीजिए ताकि आपको भी मिल सके यूरोप का वर्क वीजा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।